Welcome to king birds care. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आज की वीडियो होने वाली है finch के ऊपर। अच्छा जी, अभी की मौजूदा सूरत हाल चल रही है, सर्दी का माहौल, आपको पता है कि सर्दियाँ जो है वो आ चुकी हैं और इस मौसम में लोगों की finch की ब्रीड जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर हो गई है। finch जो है वो बच्चे जो मर रहे हैं और finch जो है वो अंडों में नहीं बैठ रही, ये प्रोडक्शन नहीं दे रही। आज की वीडियो इसी के ऊपर है, किस तरह आप सर्दी के मौसम में भी finch से अच्छी प्रोडक्शन ले सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। और उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाते हैं। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो, लेट्स गो।
एक सिचुएशन ऐसी आती है जहाँ पर बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारे पास जो birds हैं वो तो बीमार हो रहे हैं या मर रहे हैं और किसी और के पास वही birds है, उसी टेम्परेचर में उसी माहौल में है, मगर वो bird जो है वो एक्टिव है और अच्छे से परफॉर्मेंस दे रहा है। दोस्तों इसकी सबसे बड़ी वजह होती है ब्लड लाइन। ब्लड लाइन जहाँ पर स्ट्रॉन्ग होगी वहाँ पर आपका birds मौसम की सख्ती को भी झेल लेगा और अपनी परफॉर्मेंस में भी कमी नहीं करेगा। मिसाल के तौर पे आप यहाँ पर देख सकते हैं finch के बच्चे माशाल्लाह से हेल्दी एक्टिव हैं सारे पट्टे, और इस मौसम में भी finch जो है वो अच्छी ब्रीड कर रही है। अभी ये पट्टे भी आप देख रहे हैं। इसके अलावा मैं आपको आ, इनकी colony भी दिखाता हूँ, मटकी भी दिखाता हूँ। ये देखिए आप, यहाँ पर भी जो है वो कुछ पट्टे अभी मौजूद हैं जो कि मैंने अभी सेपरेट नहीं करे, जिनको सेल्फ होने में थोड़ा सा टाइम और बचा है। इसके अलावा मैं आपको अभी मटकियों के अंदर का भी विज़िट कराता हूँ और उसके अंदर भी क्या मामला चल रहे हैं वो भी दिखाता हूँ। बताने का मकसद ये है कि अगर आपके पास ब्लड लाइन स्ट्रांग होगी तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होगी, सिर्फ आप अपना डाइट का ख्याल रखना है, डायरेक्ट हवा से इनको बचाना है और ये आपके पास इस मौसम में भी अच्छी ब्रीड करते रहेंगे। सबसे कॉमन मसला आता है कि आपकी finch फूल के बैठ गई और अगले ही दिन एक्सपायर हो गई। इसका सबसे बड़ा रीज़न है कि उसको डायरेक्ट हवा लगी है। अब यहाँ पर एक और चीज़ है, बहुत से लोग ऑफिस गोइंग होते हैं, वो सुबह खोल के चले जाते हैं और रात में आके जो है वो उसको कवर करते हैं। देखिए दोस्तों, सुबह भी देर तक ठंडी हवा चल रही होती है और रात में भी बहुत जल्दी जो है वो ठंडी हवा चलना शुरू हो जाती है, शाम से शुरू हो जाती है। तो मैक्सिमम आप मगरिब तक जो है वो इनको, इनका पानी वगैरह निकाल के इनको कवर कर दीजिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और सुबह भी आप बहुत सुबह फजर में नहीं खोलिए इनको, तकरीबन आठ नौ बजे तक इनको आप ओपन कीजिए ताकि थोड़ी सी धूप भी आ जाए तो सर्दी का जो ज़ोर है हवा का वो टूट जाए। दूसरा मसला आता है मटकी के अंदर ही बच्चे जो है वो एक्सपायर हो रहे हैं। इसके दो बड़े रीज़न हैं। पहली चीज़ के आ, इनके जो पेरेंट्स हैं वो इनको अच्छी तरीके से फीड नहीं करवा रहे। दूसरी चीज़ के आपका माहौल जो है जहाँ पे आपने birds रखे हुए हैं वो कुछ ज़्यादा ही ठंडा हो रहा है, नेस्टिंग जो है वो कम हुई हुई है, जिसकी वजह से मटकी ठंडी होने की वजह से भी बच्चे ठंड की वजह से मर रहे हैं। ऐसी कंडीशन में आपने पहली चीज़ तो नेस्टिंग इनको अच्छी देनी है, दूसरी चीज़ नेस्टिंग के साथ साथ आपने इनको पर प्रोवाइड करने हैं। आपकी एवरी के अंदर जो है जो भी सेटअप है आपका वहाँ पर पर इकट्ठा हो जाते होंगे किसी भी जगह पे कोने पे, तो वो पर आपने साफ़ करके इनको दे देने हैं। अभी भी मैं आपको दिखाता हूँ, इन्होंने अपनी नेस्टिंग के साथ साथ पर भी जमा करे हुए हैं, उसे बेडिंग कहते हैं। ये बेडिंग भी लाजमी बनाते हैं, वैसे तो हर मौसम में बनाते हैं मगर इस मौसम में भी ज़रूर बनाते हैं। दूसरी चीज़, आपकी जो ट्रे है वो भी बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है, तो ट्रे के ऊपर आपने एक कारपेट का टुकड़ा जो है वो काट के बिछा दीजिए। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए कारपेट का टुकड़ा जो है वो इस तरह कटा हुआ है और इससे जो है वो डायरेक्ट जो ट्रे की ठंड है वो इनके पास नहीं पहुँच पाती। अच्छा, एक और चीज़ का आपने ध्यान रखना है, आप कारपेट लगाएं या गत्ता लगाएं मगर इसको गीला ना होने दें। अगर ये गीला होगा तो फिर ये उल्टा नुकसान करेगा। तो आप जब इनको पानी लगाते हैं ये लाजमी नहाएंगे, नहाने के बाद इनके नहाने से पहले जो है वो कारपेट आप निकाल लीजिए और नहाने के बाद ट्रे को खुश्क करके वापसी कारपेट या गत्ता लगा दीजिए। इसके दो फ़ायदे होंगे। पहला तो जो आपकी ट्रे से डायरेक्ट ठंड निकल रही है वो उनको इतना इफ़ेक्ट नहीं करेगी, थोड़ा सा कंट्रोल करेगी। दूसरी चीज़ जो बच्चे, अच्छा दोस्तों, इस ट्रिक के दो फ़ायदे हैं। पहली चीज़ ये आपके केज के अंदर जो टेम्परेचर है उसको हल्का सा कंट्रोल करने में मदद करेगी। और दूसरी चीज़ ख़ास तौर पे जो बच्चे नीचे कूद जाते हैं मटकियों से, वो डायरेक्ट ठंडी ट्रे के ऊपर बीमार हो जाते हैं। ये बच्चों को बीमारी से बचने में भी मदद करेगी। अच्छा जी, अब ज़रा मटकियों के हाल भी देख लेते हैं अंदर से। ये देख लीजिए progress, यहाँ पर भी अंडे मौजूद हैं माशाल्लाह से। और इसके बाद इसमें भी हम देख लेते हैं माशाल्लाह से, देखिए अंडों की भरमार है माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, आपने ज़रूर बोलना है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि, कि कितना अच्छा ब्रीडर है माशाल्लाह से, कि ये अपने अंडों की कितनी अच्छी तरीके से हिफाजत कर रहा है, वरना ज़्यादातर finches जो है वो फ़ौरन डर के मारे उड़ के निकल जाती हैं। अच्छा जी, यहाँ पर भी अंडे मौजूद हैं माशाल्लाह से, ये देख सकते हैं आप, ये खाली है। और यहाँ पर भी माशाल्लाह से अंडे मौजूद हैं। और आगे चलते हैं, यहाँ पर जो है वो हैचिंग स्टार्ट हो गई है दोबारा से माशाल्लाह माशाल्लाह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नन्हे मुन्ने बच्चे हैं और ये इसी एटमॉस्फेयर पे जो है वो ज़िंदा हैं माशाल्लाह से, पल रहे हैं, अच्छे पल रहे हैं, अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। और ये परों का जो मैं आपको बता रहा था कि हर मटकी के अंदर आपको आ, पर दिखे होंगे, तो ये भी आपने ज़रूर देना है। अब एक और सवाल आता है जो कि बहुत से लोग finches के लिए भी कर रहे हैं और जावा के लिए भी कर रहे हैं कि इस सर्दी के मौसम में हमने अपने परिंदों को नहाने देना चाहिए या नहीं। अच्छा, finches के लिए यहाँ पर एक छोटी सी टेक्निक इस्तेमाल करनी पड़ेगी। आपने पॉट देखे होंगे मार्केट के अंदर जाली वाले पॉट मिलते हैं जिनकी जाली निकल भी जाती है, वो जाली वाले पॉट आपने इस्तेमाल करने हैं। अच्छा जी, नहाने का टाइम इनका आप रखें ग्यारह बजे से एक बजे के दरमियान, ताकि ये नहाने के बाद भी एटमॉस्फेयर जो है वो गर्म रहे और अच्छी तरह अपने आप को कवर कर लें। इसके बाद आपने वो जाली लगा देनी है पॉट के अंदर ताकि ये नहा ना सकें। उसके दो फ़ायदे होंगे। पहली चीज़ ये है कि ये आउट टाइम में नहीं नहाएंगे, क्योंकि अक्सर ये शाम के टाइम में भी नहा लेते हैं, जिसकी वजह से ये बीमार पड़ जाते हैं और अगले दिन या उससे अगले दिन एक्सपायरी की तरफ चले जाते हैं। दूसरा उसका सबसे अच्छा फ़ायदा ये होगा कि जो बच्चे होते हैं जो नीचे कूद जाते हैं, अक्सर वो पानी की कुंडाली के अंदर जंप कर देते हैं और फिर वो गीले होने की वजह से ठंड खा जाते हैं और बीमार होके एक्सपायर हो जाते हैं। तो इससे जो बच्चे नीचे कूद रहे हैं वो भी सिक्योर हो जाएंगे और आपके birds भी जो है वो आउट टाइम में नहीं नहाएंगे, जो नहाने का टाइम है उस टाइम पे भी नहा लेंगे। अभी भी आप देख रहे हैं ये छोटे बच्चे भी और इसमें बड़े बच्चे भी ये सब नहाते हैं, ब्रीडर भी सब नहाते हैं माशाल्लाह से मेरे पास इस सर्दी के मौसम में भी। और जहाँ तक रही बात जावा की, तो जावा दोस्तों स्ट्रॉन्ग bird है, उसको इतने अफेक्ट नहीं पड़ता, वो आराम से मौसम को बेयर कर लेता है। बस आपने डायरेक्ट हवा से उसको बचाना है और पानी रोज़ आपने शाम के टाइम पानी निकाल लेना है और सुबह उनको फ्रेश पानी देना है। एक और कॉमन मिस्टेक यहाँ पर लोग कर रहे हैं कि रात में पानी निकालते हैं, सुबह फ्रेश पानी भी देते हैं मगर ठंडा ही पानी लगा देते हैं। दोस्तों सुबह पानी के टेम्परेचर जो है वो काफ़ी कम होता है और पानी को अगर आप हाथ लगा के महसूस करेंगे तो काफ़ी ठंडा होता है इनके लिहाज से। तो आपने उसको हल्का सा टेम्परेचर को उसमें गर्म पानी करके थोड़ा सा डाल दीजिए ताकि उस पानी का टेम्परेचर मेंटेन हो जाए और वो पानी इनको दीजिए। इसके अलावा मिक्स सीड के अंदर भी आपने थोड़ा सा काम करना है। मिक्स सीड आपने जो तैयार करनी है उसमें लाल कंगनी की मिकदार थोड़ी सी ज़्यादा कर दीजिए। इसी के साथ साथ आपने उसको हल्का सा गर्म करना है और उसके अंदर कॉड लिवर ऑयल शामिल कर देना है। तकरीबन डेढ़ किलो मिक्स सीड के अंदर finch की आपने एक table spoon cod liver oil अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। ये इनके लिए काफ़ी रहेगा। अच्छा जी, आपने ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, जो रेशो मैंने बताया है यही रेशो आप रखिए। अगर आप दाना बढ़ाना चाह रहे हैं तो फिर इसी रेशो के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ सॉफ्ट फूड देना भी बहुत ज़रूरी है। सॉफ्ट फूड के अंदर आपने एग फूड हफ्ते में दो से तीन दफ़ा इनको लाजमी देना है। इसके अलावा जितने भी आप अनाज वगैरह देते हैं उसके अंदर हल्का सा मोरिंगा पाउडर शामिल करके दीजिए, आपको रिज़ल्ट माशाल्लाह से बहुत अच्छा मिलेगा। मोरिंगा पाउडर बहुत फ़ायदेमंद है आपके birds के लिए, इसे सुपर फूड भी कहा जाता है। ये आपके birds की तमाम न्यूट्रिशन और मिनरल्स वगैरह को पूरा कर देता है। अच्छा जी, मोरिंगा पाउडर के ऊपर मैं एक स्पेसिफिक वीडियो बना चुका हूँ जिसके अंदर पूरी मैन्युफैक्चरिंग दिखाई है मैंने। अगर अभी तक आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, अगर आपको लगता है ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, किसी के काम आ सकती है तो लाजमी इसको शेयर ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाते हैं, इसी तरह के यूज़फुल कंटेंट आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। अपना और अपने birds का बहुत ख्याल रखिए। Take care.